Hello dear students, dear student, आप लोग के लिए इस महीने केस लॉ की सीरीज स्टार्ट की गई है और केस लॉ की सीरीज में आप लोग को इंडियन एविडेंस एक्ट पर फाइव इंपॉर्टेंट केसेस, वो लीडिंग केसेस आप लोग को बताए गए जो आप लोग को एग्जामिनेशंस में, चाहे वो प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हो, चाहे मेंस का हो, चाहे इंटरव्यू हो, हर स्टेज पर वो काम पर आता है। आज इसी सीरीज़ में आप लोग को इसका second part Indian penal code पर दिया जाएगा। भारतीय दंड संहिता Indian Penal Code पर जो पांच इंपॉर्टेंट केसेस हैं वो आज आप लोग के बीच में इस वीडियो में डील किए जाएंगे। Dear student, I am Harsh Behari Srivastava, law experts, Pariksha refresher, online law classes from Allahabad. Dear student, जिन लोगों ने अभी तक Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। देखिए, Pariksha Refresher एक ऐसा चैनल है जिस पर आप लोग को सारे लीगल इवेंट्स मिलते हैं। कोई वैकेंसी आती है उसका एडवर्टीज़मेंट आप लोग को इसी चैनल पर मिलता है। एग्जामिनेशन की डेट आपको बताई जाती है। एग्जामिनेशन होने के बाद पेपर को एनालाइज किया जाता है, फिर आप लोग के साथ बैठकर बात करके कट ऑफ जारी किया जाता है। रिजल्ट कोई आता है वो आपको बताया जाता है। इसके साथ साथ honourable high court, supreme court के कोई जजमेंट होते हैं वो आपको बताए जाते हैं। इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा कोई अगर संशोधन होता है लॉ में उसको बताए जाते हैं। कोई नया कानून बनता है वो बताए जाते हैं। तो देखिए, ये सारी विशेषताओं को लेकर ये फीचर्स हैं इसके Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल के। आप अगर एक बार इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लेते हैं, तो जितनी फैसिलिटीज़ आपको बताई गई सब फ्री आप कास्ट मिलेगी, कोई चार्जेस इसके नहीं लगते। आप Telegram के थ्रू भी Pariksha Refresher से जुड़ जा जुड़ सकते हैं, जिसमें आप लोग को फ्री ऑफ कास्ट लॉ के ढेर सारे मैटर Telegram पर सेंड किए जाते हैं। तो डियर स्टूडेंट, हम लोग आज अपने सीरीज़ पर आते हैं जो Indian Penal Code का है। आज आपके बीच में पांच इंपॉर्टेंट केसेस को इसके बीच में डिस्कस किया जाएगा। तो डियर स्टूडेंट, आज का पहला इंपॉर्टेंट केस है Barendra Kumar Ghosh versus King Emperor. Barendra Kumar Ghosh versus King Emperor, ये केस है 1925 का। और पीसी, पीसी मतलब होता है प्रिवी काउंसिल। ब्रिटिश पीरियड में प्रिवी काउंसिल रन करता था। और इस केस को बड़े पॉपुलर नाम से हम लोग जानते हैं, post office case, post office case. और इस केस का जो जजमेंट देने वाले जज साहब थे उनका नाम था लॉर्ड समनर। देखिए, इस केस में इतनी तो देखिए बातें अगर आप याद रखेंगे तो प्रीलिम्स में आपको बड़े आराम से क्वेश्चन लगाने में आसानी मिल जाएगी। इस केस में प्रिवी काउंसिल ने ये डिसीजन दिया कि अगर दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर कोई कॉमन इंटेंशन यानी प्री अरेंज प्लान बनाते हैं और उसके बाद अगर उनमें से कोई अगर केवल अकरेंस प्लेस पर खड़ा ही रहता है, चाहे वो दूर खड़ा हो चाहे नज़दीक खड़ा हो, तो इससे ये होगा कि अगर कोई ऑफेंस अदर एक्यूज के द्वारा किया जाता है तो सभी एक्यूज को बराबर बराबर पनिशमेंट मिलेंगे, चाहे किसी ने डायरेक्ट ऑफेंस किया हो चाहे किसी ने इनडायरेक्ट ऑफेंस किया हो। ये पहली बार सेक्शन 34 का लीडिंग केस है जिस पे यह डिसीजन दिया गया कि अगर अभियुक्तगण जो होते हैं घटना स्थल पर मात्र उपस्थित होते हैं तो ये माना जाएगा कि उन्होंने एक्टिव रूप में भी ऑफेंस में पार्टिसिपेट किया है। ये Most Imp केस आप लोगों के लिए बारिंद्र कुमार घोष का, सेक्शन 34 IPC। डियर स्टूडेंट, इसी पर दूसरा केस है Mahbub Shah versus emperor. Mahbub Shah versus emperor जिसको हम लोग केस है ए I R 1945। ये केस प्रिवी काउंसिल का ये भी केस है। देखिए 1860 में हम लोग की IPC बनी और अठारह सौ बासठ में लागू हुई, तब से लेके 1945 तक ये क्लियर नहीं हो रहा था कि जो कॉमन इंटेंशन है जिसको सेक्शन 34 में डिफाइन किया गया है और एक दूसरा टर्म है जिसको IPC में तो नहीं डिफाइन किया गया, सिमिलर इंटेंशन, ये दोनों क्या एक है, क्या दोनों में अलग है। तो पहली बार महबूब शाह के केस में प्रिवी काउंसिल ने यह डिसाइड किया common intention and similar intention both are distinguished. First time अगर आपके Exam मे आता है कि पहली बार किस केस में यह डिसाइड किया गया कि common intention and similar intention both are distinguished, सामान्य आशय तथा समान आशय दोनों अलग अलग है, तो आपका आंसर होगा महबूब शाह का केस। इसे इंडस केस के नाम से भी जानते हैं। डियर स्टूडेंट, तीसरा मामला है आज का आप लोग के बीच में Panduranga versus state of Hyderabad. ये केस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का है, 1955 का है। देखिए इसमें यह कहा गया कि जो कॉमन इंटेंशन और सिमिलर इंटेंशन को पिछले वाले केस में महबूब शाह में बताया गया दोनों अलग अलग हैं। ये बात तो बिल्कुल सही है। पहली बार किसी भारतीय न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट इंडियन कोर्ट है, पहली बार किसी भारतीय न्यायालय ने बताया कि common intention and similar intention both are distinguished. ये तो सही बात है, क्या अंतर है? तो पहली बार बताया गया कि जो कॉमन इंटेंशन होता है जिसको 34 सेक्शन IPC में डिफाइन किया गया है, इसमें प्री अरेंज्ड प्लान होता है, पूर्व निर्धारित योजना। और जो सिमिलर इंटेंशन होता है जिसको हम लोग समान आशय कहते हैं, उसमें प्री अरेंज्ड प्लान नहीं होता, प्री अरेंज्ड प्लान नहीं होता। यही दोनों के बीच में अंतर बताया गया। तो अगर आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है प्रीलिम्स में, मेंस में, इंटरव्यू में, किस इंडियन केस में पहली बार बताया गया कि दोनों कॉमन इंटेंशन और सिमिलर इंटेंशन अलग अलग है और कॉमन इंटेंशन में प्री अरेंज प्लान होता है, सिमिलर इंटेंशन में नहीं होता है, तो आपका आंसर होगा Panduranga versus state of Hyderabad. तो देखिए डियर स्टूडेंट, आप लोग केसेस पर ज़्यादा पकड़ बनाइए। जिन स्टूडेंटों के केसेस पे पकड़ बहुत अच्छी रहती है उनको प्रीलिम्स एग्जामिनेशन निकालने में बहुत आसानी मिलती है और मेंस में जब वो केसन केसेस को प्रॉपर प्लेस पर लिखते हैं तो उनको मेंस में अच्छे नंबर मिलते हैं। रही बात लास्ट स्टेज, फाइनल स्टेज, आपके करियर संवरने वाला स्टेज जिसको हम लोग कहते हैं पर्सनालिटी टेस्ट, वहाँ पर अगर आप केस को प्रॉपर बता देते हैं तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। देखिए इंटरव्यू एक ऐसा एग्जामिनेशन होता है जिसमें एक पोस्ट के अगेंस्ट तीन कैंडिडेट को बुलाया जाता है और तीनों कैंडिडेट फुली कॉम्पिटेंट होते हैं क्योंकि वो प्री और मेंस इंटरव्यू निकाल कर प्री और मेंस निकाल कर आए हुए हैं। वहाँ पर एक को सेलेक्ट करना है, दो को हटाना है। तो वहाँ पर आपको तो एक एक नंबर पर ध्यान देना है, एक एक सावधानी पर ध्यान रखना है। तो केस लॉ पर आप विशेष ध्यान रखिए। अभी आप लोग को जो सीरीज चल रही है इसमें आप लोग को लीडिंग केस बताए जा रहे हैं और इसके बाद आप लोग को बताए जाएंगे करंट केसेस। आप लोग सीरीज से जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब किए रहिएगा। डियर स्टूडेंट, आज का चौथा केस है K C Mathew versus state of Travancore Cochin, A I R nineteen fifty three supreme court. देखिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का केस है। इसमें यह कहा गया कि अगर कोई व्यक्ति केवल अनलॉफुल असेंबली का मेंबर हो जाता है तो केवल अनलॉफुल असेंबली के मेंबर होने के कारण ही वो व्यक्ति क्या होगा, दोषी ठहराया जाएगा, कन्विक्ट किया जाएगा, चाहे वो कोई ऑफेंस करता है चाहे ऑफेंस नहीं करता है। ये केसी मैथ्यू का बहुत इंपॉर्टेंट केस था। इसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर अनलॉफुल असेंबली का कोई मेंबर मात्र बन जाता है तो मेंबर होना ही अपने आप में दंडनीय अपराध। इसलिए इसके लिए ज़रूरी है कि आप एक्टिव रूप में ऑफेंस करें। और आज का डियर स्टूडेंट पांचवा और अंतिम case, most important case, R versus Govinda. देखिए जो आर वर्सेस गोविंदा का केस है, ये केस जो है वो बॉम्बे हाई कोर्ट का है और बॉम्बे हाई कोर्ट का जो ये केस है, ये पहली बार इसमें ये बताया गया कि what is difference between culpable homicide and murder, what is difference between culpable homicide and murder. देखो जब हम लोग के 1860 में IPC बन गई और अठारह सौ बासठ में लागू हो गई, तो ये जो 14-15 वर्ष था ये लोगों को क्लियर नहीं था, जुरिस्टिक लोगों को भी क्लियर नहीं था कि जो मर्डर है जिसको सेक्शन 300 में डिफाइन किया गया है IPC के, जिसको सेक्शन 302 में पनिशमेंट बताया गया है, और जो कल्पेबल होमोसाइड है इसको 299 में डिफाइन किया गया है IPC के, और 304 में इसके पनिशमेंट को बताया गया है। लेकिन ये क्लियर नहीं था कि जो कल्पेबल होमोसाइड 299 वाला है या मर्डर 300 वाला है, दोनों में क्या अंतर है, क्योंकि दोनों में एक्यूज पर्सन मरता है, मरना ज़रूरी है। दोनों में क्या होता है कि जो एक्यूज्ड होता है उसका इंटेंशन होता है मारना। तो जब ये केस ध्यान रखिएगा बॉम्बे हाई कोर्ट के सामने जब आया, इसके जज साहब थे जे मेलविल। जे मेलविल साहब ने पहली बार बताया कि जो कल्पेबल होमोसाइड होता है उसमें पॉसिबिलिटीज़ होती है और जो मर्डर होता है उसमें सर्टेनिटीज़ होती है। यानी जो कल्पेबल होमोसाइड होता है उसमें संभावना होती है और जो मर्डर होता है उसमें सुनिश्चितता होती है व्यक्ति का मरना। अगर संभावना पूरी हो गई तो कल्पेबल होमोसाइड 304 IPC में दंड, नहीं पूरा हुआ attempt to culpable homicide IPC की धारा 308 में पनिशमेंट। रही बात सर्टेनिटी, अगर सर्टेनिटी पूरी हो गई तो इसको धारा 302 में मर्डर के लिए पनिशमेंट। सर्टेनिटी नहीं पूरी हुई, अधूरी रह गई, अंडर सेक्शन 307 जिसको हम लोग कहते हैं अटेम्प्ट टू मर्डर के लिए पनिशमेंट। इसको हम डियर स्टूडेंट आप लोग को एक एग्जाम्पल से भी बता देना चाहते हैं, आप लोग को और अच्छा लगेगा और आपको समझ में आएगा। देखिए एक एग्जाम्पल आपके सामने रखते हैं। ए नामक एक पर्सन है जो अपनी छत पर खड़ा हो जाता है और नीचे पब्लिक रोड है, लोक मार्ग है, और उस पर गोलियां चला रहा है। तभी पब्लिक रोड पर बी नामक व्यक्ति गुजरता है, जाता है और ए की गोली लगती है और बी मर जाता है। ठीक, इसी एग्जाम्पल को अभी देखिए हमने आंसर नहीं बताया कि ये कल्पेबल होमोसाइड या मर्डर है। एग्जाम्पल नंबर दो, ए नामक पर्सन अपनी छत पर खड़ा है, नीचे पब्लिक रोड पर भीड़ खड़ी हुई है, भीड़ में भीड़ को वो निशाना साधता है और गोली चलाता है। तभी वो गोली बी नामक पर्सन को लगती है और बी मर जाता है। अब देखिए पहले वाले एग्जाम्पल में भी बी मरा और दूसरे वाले एग्जाम्पल में बी मरा, और जो एक्यूज था दो, पहले वाले में ए था, दूसरे वाले में बी है। देखो पहला वाला जो एक्ट है वो ए जो गोली चला रहा है वो संभावना है किसी को गोली लगे, क्योंकि संभावना पॉसिबिलिटीज पूरी हो गई और पूरी हो गई बी के मरने से, इसलिए पहले वाले एग्जाम्पल में ए को कल्पेबल होमोसाइड के लिए अंडर सेक्शन 304 में पनिशमेंट दिया जाएगा। दूसरा वाला सर्टेनिटी है, सर्टेनिटी मतलब भीड़, भीड़ का मतलब होता है five or more than five percent, वो निशाना साधता है, सर्टेनिटी होती है ए, और गोली चला देता है, बी मर जाता है। तो चूंकि यहाँ पे बी मर गया, सर्टेनिटी थी, इसलिए मर्डर के लिए दोषी। तो डियर स्टूडेंट देखिए ऐसे केसेस को आप लोग को सॉल्व करना है, समझना है, इंटरव्यू में बताना है।
तो आप लोग को एक अपडेट देना चाहते हैं कि देखिए, पिछले तीन वर्षों से आप लोगों के लिए ऑनलाइन क्लासेस सर के द्वारा ली जा रही है, Pariksha Refresher online law classes पर। ये क्लासेस आगे भी जारी रहेंगी। ये क्लासेस जैसे चल रही हैं, मॉर्निंग का बैच मॉर्निंग के समय, इवनिंग का बैच इवनिंग समय, ये चलता रहेगा, इसमें कोई चेंजेस होने वाले नहीं हैं। लेकिन दोपहर के समय में सर ने ये डिसीजन लिया है आप लोगों के लिए ऑफलाइन क्लासेस। तो प्रयागराज इलाहाबाद में आप लोगों के लिए 25 जुलाई से डेट फिक्स कर दी गई है। 25 जुलाई से ऑफलाइन क्लास आप लोगों के लिए प्रयागराज में स्टार्ट हो रही है। जो इंस्टीट्यूट है Pariksha Refresher लॉ क्लासेस के नाम से है। ये इलाहाबाद का कंपनी बाग है, बहुत ही फेमस प्लेस है साइंस फैकल्टी के पास। वहीं पर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का एस डी जैन हॉस्टल है, S D Jain hostel Allahabad university का, उसी के सामने, उसी के सामने ट्यूटोरियल, पायनियर ट्यूटोरियल की बिल्डिंग है। आप गूगल मीट, गूगल पे सर्च कर सकते हैं पायनियर ट्यूटोरियल। पायनियर ट्यूटोरियल की जो बिल्डिंग है बहुत ही प्राइम लोकेशन पर है। उसी में बिल्डिंग में आपके लिए Pariksha Refresher लॉ क्लासेस का ऑफलाइन बैचेस 25 जुलाई से आप लोगों के स्टार्ट हो रहा है। जो स्टूडेंट ऑनलाइन करना चाहते हैं वो जो उसके लिए आपको दो नंबर सर के द्वारा बताए जा रहे हैं। इन दोनों नंबर में से किसी पर भी आप अपना आधार भेजकर, अपनी फेस साइड बैक साइड भेजकर आप एडमिशन लेकर गूगल मीट पर क्लास कर सकते हैं। और ये फीस स्ट्रक्चर है हायर जुडिशल का, पी सी एस जे का और ए पी ओ का। तो अगर इंडिविजुअल पेपर आप पढ़ना चाहते हैं तो उसकी two two thousand nine hundred ninety nine fees है। देखो ये डियर स्टूडेंट दो नंबर है, nine three three five one four four two six five, nine double zero five zero seven eight six nine one. जो स्टूडेंट ऑफलाइन ऑनलाइन क्लास करना चाहते हैं इन दोनों में से किसी भी नंबर पर अपना आधार भेजेंगे, फेस साइड बैक साइड। इसके बाद कोचिंग का अकाउंट नंबर जाएगा, उसमें आपको फीस जमा करनी पड़ेगी। और जो ऑनलाइन क्लास चलती है वो गूगल मीट ऐप पर चलती है। आपको प्ले स्टोर से गूगल मीट ऐप लेना है, उसके थ्रू आपकी क्लास चलती है शाम को साढ़े छः बजे से नौ बजे के बीच में। ये प्रीलिम्स का बैच है, मेंस का बैच जो है मॉर्निंग में चलता है। और जो स्टूडेंट इलाहाबाद आना चाहते हैं, प्रयागराज आना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम है। फिर से आपको बता दे रहे हैं, इलाहाबाद के प्राइम लोकेशन पर है कंपनी बाग, जिसको कंपनी गार्डन के नाम से जानते हैं। वहीं पर आपका इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का एस डी जैन हॉस्टल है, एस डी जैन हॉस्टल, उसी के सामने आप लोगों के लिए इंस्टीट्यूट खोला गया है Pariksha Refresher लॉ क्लासेस का। आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं पायनियर ट्यूटोरियल, पायनियर ट्यूटोरियल की बिल्डिंग है, उसी बिल्डिंग में आप लोगों के लिए Pariksha Refresher लॉ क्लासेस चलेगी ऑफलाइन। तो आप लोग अगर ऑनलाइन करना चाहते हैं ऑनलाइन कर सकते हैं, ऑफलाइन करना चाहते हैं ऑफलाइन करना चाहते हैं।
इसके साथ डियर स्टूडेंट आपको बताना चाहते हैं सर के पब्लिकेशन से आप लोगों के लिए general studies, history, geography, economics, science, tech, polity, ये एपीओ के एग्ज़ाम के लिए, एचजेएस के एग्ज़ाम के लिए, जुडिशरी के एग्ज़ाम के लिए छः वॉल्यूम में रेडी है। आप इसको मंगा कर इसको पढ़ सकते हैं। इसके साथ साथ डियर स्टूडेंट आप लोग के लिए ध्यान रखिएगा IPC, सीआरपीसी यूनियन, ये तीन मेजर एक्ट हैं जो आपके प्रीलिम्स के लिए और मेंस के लिए दोनों अवेलेबल है और Diglot फॉर्म में हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। International law, transfer of property act, jurisprudence, contract act, Hindu law, Muslim law, इसके लॉ के आप लोगों के नोट्स रेडी है। जो सिविल जज की गाइड है यूपी की, उत्तराखंड की, एमपी की, बिहार की, राजस्थान जुडिशरी की, वो आप लोग के लिए रेडी है। एपीओ का जो एग्ज़ाम होता है यूपी का एपीओ का एग्ज़ाम के लिए आप लोग के लिए गाइड रेडी है, बिहार के लिए और उत्तराखंड के लिए, हायर जुडिशियल के लिए बिहार एचजेएस और यूपी एचजेएस के लिए। इंटरव्यू की देखिए बहुत यूनिक किताब है, आप लोग इसको ज़रूर मंगा कर आप पढ़ लीजिए। और ऑल इंडिया बार का जो 18 नंबर का एग्ज़ाम होना है, जो अक्टूबर में प्रपोज्ड है, उसके लिए आप लोगों के लिए गाइड रेडी है। Minor act आप लोग के लिए रेडी है। और देखिए एक किताब आप लोग को अलग से बनाई गई, केस लॉ का और इम्पोर्टेंट लैटिन मैक्सिम का, इसमें सारे आप लोग को लीडिंग केसेस आपको मिलेंगे इस बुक में। इसके बाद राजस्थान जेलों का एग्ज़ाम होता है, जिसमें आप लोग के लिए राजस्थान जेलों की गाइड आप लोग के लिए रेडी है। तो डियर स्टूडेंट आप लोग Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और आपको आगे अभी और भी वीडियोस मिलते रहेंगे। आप लोग उस वीडियो को देखते रहिए, उससे फ़ायदा उठाइए। Thank you.